भारत के दिगगज पॉइंट गार्ड वेंकटेश प्रसाद ने गुरुवार को कहा कि भारत की ICCTB स्विश्व कप टीम वास्तव में संतुलित दिखती है, लेकिन रवीन्द जडेजा की उपस्थिती में बहुत अधिक ताकत जुड़ जाती अगर वह चोटिल नहीं होते। लेकिन वो अनुभवी पेसमेका मुहम्मद शमी को भी देखना पसंद करते, जो इस समय स्थानापनों में शामिल है। वे एक संतुलित टीम है, वास्तव में अच्छे हैं। उनके पास अच्छे रैकेट और बहुमुखी खिलारी हैं। जडेजा ने उन्हें याद किया ल प्रसाद ने एनाई के साथ एक विशेश साक्षातकार में कहा। अखिल भारतिय वरिष्ट चैन समिती ने सोमबार को ऑस्ट्रेलिया में आगामी ICC पुरुष्टी 20 विश्व कप और घर में ऑस्ट्रेलिया और दक्षिन अफ्रीका के खिलाफ टी 2 शून्य इश्विंखला के लिए भारतिय रोस्टरों का चैन करने के लिए बैठक की। चोट के कारण रवींद जडेजा चूके प्रसाद ने स्विकार किया कि भारतिय क्रिकेटरों की उम्मीदे हमेशा उची होती है और कहा कि मौझूदा टीम सर्वश्रेष्ट में से एक है जिसे BCCI चुन सकता अनुभव है, संतुलन है, पिछली बार जब हमने 2017-2020 विश्व कब जीता था, तो हमारे पास कोई अनुभव नहीं था, लेकिन मौझूदा खिलाडियों के पास इसका बहुत अनुभव है और मुझे यकीन है कि वे अच्छा करेंगे, एक उच्चिस तर है कोशल का, वह ले बुत नजर डाली, जहां वो 276 रनों के साथ दूसरे शीर स्कोर के रूप में समाप्त हुआ, पांच मैचों में और एक शतक और दो अर्ध शतक में 92.00 की ओसत से उन्होंने अफगानिस्तान के खिलाफ 122 की नाबाद पारी भी तोड़ी, तेज गेंदबाज जस्परीत विश्व कप के लिए रिजर्व खिलाडी के तौर पर रोस्टर में शामिल किया गया है और वेगहरेलू सीरीज के दो रोस्टरों का भी हिस्सा है। इस साल आइसी सीटी बीस विश्व कप के लिए भारतिय टीम, रोहित शर्मा कप्तान, केल राहुल, उप कप्तान, विरा अनेश्वर कुमार, हर्ष पतेल, अर्षदीप सिंग, जियो के ट्री स्टैंडबाय में मुहम्मद, शमी, श्रेयस अयर, रवी बिश्नोई, दीपक चाहर